अगर आप फाउंटेन पेन के शौकीन हैं या उनके बारे में जानने की जिज्ञासा रखते हैं तो FOUNTAIN PEN REVIEWS को सब्सक्राइब कीजिए व उसके बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
नमस्कार दोस्तों, मैं निशांत एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने एक नया वीडियो लेकर। तो दोस्तों आज जो मैं PEN आपके सामने लेकर आया हूं वो है Pierre Cardin का और प्रेसिडेंट। आप देख सकते हैं ये इस तरह के बॉक्स में ये आपको मिल जाता है। और यहाँ पे आप देखिए, ये आपको मैं दिखाता हूँ, ये प्राइस है फाइव हंड्रेड रुपीज़, लेकिन आपको अमेजोन पे चार सौ रुपये के लगभग आपको मिल जाता है। इसके साथ यहाँ पर देखिए आपको एक कन्वर्टर भी मिल जाता है और तीन पीस आपको इंक कार्ट्रिज के मिल जाते हैं और इस तरह के बॉक्स में आता है। जो Pierre Cardin है वो India के अंदर Flair Writing Industries Limited के द्वारा बनाई जाती है, जो कि इंडियन कंपनी और महाराष्ट्र में यानी कि मुंबई में इसका हेड ऑफिस है, आप देख सकते हैं। तो Pierre Cardin का ये PEN जो है वो आपको फ्लेयर के द्वारा India में प्रोवाइड किया जाता है। यहाँ पे आप एम आर पी आप देख सकते हैं, ये पाँच सौ रुपये एम आर पी इसकी लिखी हुई है। तो दोस्तों अब इसको फटाफट हम निकाल लेते हैं और देखते हैं कि इस पैकेट के अंदर हमारे किस तरह का एक बॉक्स भी हमें दिखाई पड़ रहा है, वो किस तरह का बॉक्स है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये बॉक्स है, एक एल्यूमिनियम का बॉक्स है और इसके ऊपर Pierre Cardin लिखा हुआ है, ये देखें यहाँ पे। और इस तरीके से आप बंद कर सकते हैं। कितना अच्छा बॉक्स है ये एल्यूमिनियम का। और Pierre Cardin pens in fashion, तो Pierre Cardin आप अगर जानते होंगे तो फैशन इंडस्ट्री में एक अच्छा बड़ा अच्छा खासा नाम है और फ्रांस की एक कंपनी है और इस तरह का इसका लोगो रहता है। तो अब देख लेते हैं PEN जो कि हमारा मेन आइटम है। तो इसके साथ सबसे पहले देखते हैं कार्ट्रिज। ये तीन कार्ट्रिज आती हैं, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है Pierre Cardin एक्स्ट्रा लॉन्ग, और निकाल के देखते हैं। तो दोस्तों ये देख सकते हैं आप, ये तीन आपको एक्स्ट्रा लॉन्ग प्लास्टिक की कार्ट्रिज आपको मिल जाती हैं। यहाँ देखिए आप, यहाँ पे तीन बॉल्स हैं ये, और ये पूरी प्लास्टिक की है, सिंपल सी कार्ट्रिज है। ये है कन्वर्टर, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे सिंपल सा कन्वर्टर है बिल्कुल, और चलाने में भी काफ़ी स्मूथ है। ये देखिए सिंपल सा सक्शन मुझे लगता है कि ज़्यादा अच्छा नहीं हो गया क्योंकि इसकी ग्रिप मुझे उतनी अच्छी लग नहीं रही है, लेकिन फिर भी एक काम चलाओ कन्वर्टर तो ये आपका मिल ही जाता है इसके साथ Pierre Cardin इंक कन्वर्टर। जो मेन आइटम है ये ब्लैक कलर का और गोल्ड ट्रिम के साथ हमारा फाउंटेन पेन, और ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है।
इस छोटे से कवर में ये आता है, निकाल लेते हैं इसको हम। तो आप देख सकते हैं लिखा हुआ Pierre Cardin President. तो आप ये देखिए, ये पूरा ब्लैक कलर है, एकदम डार्क ब्लैक कलर है। पीछे की तरफ ये रिंग है इसका बैरल में, और एक ब्रॉड रिंग आपका कैप में भी लगता है। और ये आपकी क्लिप है, इसके ऊपर Pierre Cardin लिखा हुआ है। ऊपर की तरफ ये जो क्लिप स्क्रू है इसमें भी एक रिंग आपको पतला सा मिल जाता है। तो देखने में क्लासिक डिज़ाइन है। इस तरह के PEN, काफ़ी PEN आपको देखने को मिल जाते हैं। जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं वो भी इस तरह के PEN आपको बनाती हैं वो भी, और उनके भी PEN इस तरह के आते हैं। और गोल्ड रिम के साथ ब्लैक का कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया जाता है। बीच में से थोड़ा सा मोटा है, ऊपर की तरफ से कोनिकल शेप है और नीचे की तरफ से भी कोनिकल शेप है। लगभग लगभग दोनों ऊपर वाली और ये कैप वाली दोनों कोनिकल शेप बिल्कुल इक्वल सी मुझे लग रही हैं। अब इसको निकाल लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो है इसका ग्रिप सेक्शन, ये ग्रिप सेक्शन में भी एक काफ़ी चौड़ी सी इन्होंने ये गोल्डन कलर की पट्टी दी हुई है। और जो निब है, निब के ऊपर बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन बना हुआ है। ये आप देखें यहाँ पे निब, ये देखिए ये डुअल टोन में है आपका। आगे की तरफ ये यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सिल्वर कलर है और ऊपर गोल्डन कलर है, और कितना खूबसूरत सा डिज़ाइन बना हुआ है। ये ब्रॉड एक यहाँ पे गोल्डन कलर में ट्रिम आपको दिखाई पड़ जाएगी, और यहाँ पे भी एक गोल्ड रिंग मिल जाएगी आपको। और ये देखिए ये बैरल है, अंदर की तरफ भी आपको मेटेलिक एक बैरल मिल जाता है, और काफ़ी हैवी बैरल है ये। क्लिप भी, ये जो कैप है ये भी हैवी है और ब्रास का लग रहा है अंदर, अगर आप देखेंगे इसमें तो ये भी एक ब्रास का मटेरियल मुझे अंदर लग रहा है। और एक फिर इनर कैप भी इसके अंदर आपको देखने में मिल जाएगी, इनर कैप भी आपको देखने में मिल जाएगी इसके अंदर। ये प्लास्टिक का है, जो ग्रिप सेक्शन है वो प्लास्टिक का है, और नीचे फीडर सिस्टम देखिए ये भी प्लास्टिक का बना हुआ है। तो दोस्तों आइए इसका वेट भी नाप लेते हैं कितना भारी है। काफ़ी भारी मुझे लग रहा है, एकदम बैलेंस PEN लग रहा है मुझे ये।
तो ये हमारे पास, इसको टेयर कर देते हैं, 0.9 ग्राम दिखा रहा है, इसको टेयर करते हैं, ज़ीरो कर लेते हैं और पूरा PEN ये असेंबल करके हम मेज़र करते हैं कितना इसका वेट है। तो दोस्तों 28 ग्राम यानी कि काफ़ी हैवी PEN है, तो आपके हाथ में भी काफ़ी अच्छा PEN और भारी PEN ये लगेगा। और इस 20 ग्राम से ऊपर, 20 से 30 ग्राम एक बिल्कुल परफेक्ट वेट होता है जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए, आप दोबारा से देख सकते हैं आप। अब हम इसमें जो है एक कार्ट्रिज डालते हैं, ये कार्ट्रिज इस्तेमाल करेंगे हम और फिर देखेंगे कि ये कैसा चलता है। ये कार्ट्रिज लीजिए और जिस तरफ बॉल है उस तरफ से इसको इंसर्ट करके हम पंक्चर कराएंगे। हम्म, ये इसके अंदर सेट हो गई है। अब हम इसका बैरल बंद कर देते हैं। हम्म, देखिए कितनी जल्दी इसमें इंक फ्लो हो गया है। ये ख़ास बात रहती है, जितने भी मैंने देखे हैं, जितने भी अच्छे PEN होते हैं, जैसे ही आप इंक कार्ट्रिज उसमें लगाते हैं वैसे ही वो चलना स्टार्ट हो जाते हैं। और आप देख सकते हैं इसमें यहाँ पे देखिए ये इरिडियम पॉइंट लिखा हुआ है, तो जो इसका पॉइंट है वो इरिडियम है और ये फाइन साइज मुझे लग रहा है। देखिए थोड़ा डिफरेंस आप नज़र आएगा आपको, जो वर्टिकल लाइंस है और जो हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल लाइंस हैं उनके अंदर आपको थिकनेस का डिफरेंस नज़र आएगा। ये देखिए, तो थोड़ा सा कैलीग्राफिक लुक इसमें आपको मिलने वाला है। ये देखिए, ये देखिए, ये यहाँ पे भी आप देखेंगे जो वर्टिकल स्ट्रोक है वो थोड़ा सा थिकर है और जो हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक आ रहा है उसमें लाइन थिन्स हैं। तो अब कुछ लिख करके देखते हैं हम लोग।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं चलने में बहुत ही स्मूथ PEN है ये, एकदम जो हमारे जिनहाओ के PEN हैं उनके कंपेरी कम उनसे आप कंपेयर कर सकते हैं। जितने स्मूथ वो PEN है लगभग लगभग उतना ही स्मूथ ये भी PEN है। और लुक वाइज भी आप इसको कंपेयर कर सकते हैं, मटेरियल वाइज भी उसके हिसाब से आप कंपेयर कर सकते हैं उनसे, और प्राइस वाइज भी सेम ही आपको ये पड़ जाता है। तो दोस्तों ये भी एक बहुत ही खूबसूरत चॉइस आपके लिए हो सकती है अंडर 500। ये भी एक खूबसूरत PEN है, ब्लैक कलर में गोल्ड ट्रिम के साथ इस तरह का PEN आपको एक क्लासिक लुक के साथ ये मिल जाता है। ये कोई मॉडर्न इसमें डिज़ाइन नहीं है, लेकिन एक क्लासिक लुक जो पुराने टाइम पे चलते थे इस तरह के PEN आपको पुराने टाइम पे काफ़ी मिल जाते हैं थे, तो उसमें ही आपको ये फाउंटेन पेन मिल जाता है। आप ये इसका जो ग्रिप सेक्शन है वो ऊपर से थोड़ा सा पतला और ऊपर से थोड़ा सा मोटा और नीचे से थोड़ा सा पतला है, तो आपके हाथ में ग्रिप भी अच्छी बनती है। और अगर आपको इस तरह से कंफर्टेबल लगता है चलाना तो इस तरह से चलाइए, नहीं तो आप इसके पीछे ये कैप भी लगा करके चला सकते हैं। तो देखने में भी खूबसूरत लगता है और चलाने में भी खूबसूरत है। निब मुझे खासकर इसका बहुत ही पसंद आया है, एकदम बहुत ही सुंदर सा निब है। एक फ्लावर बना हुआ है, इरिडियम पॉइंट लिखा हुआ है और डुअल टोन भी इसका काफ़ी अच्छा है। तो दोस्तों ये है हमें हमारा Pierre Cardin का प्रेसिडेंट। तो ये जो Pierre Cardin है इसमें दो इन्होंने डिवीज़न किया हुआ है फाउंटेन पेन्स का। एक प्रीमियम फाउंटेन पेन्स होते हैं जो काफ़ी महंगे, काफ़ी महंगे क्या 2000 की रेंज में वो फाउंटेन पेन्स आते हैं, और उसमें चांसलर फाउंटेन पेन सबसे ऊपर इन्होंने रखा है, और जो नीचे लोअर एक कैटेगरी रखी हुई है जिसमें प्रेसिडेंट फाउंटेन पेन, ये इसका सबसे अच्छा फाउंटेन पेन है। तो ये फाउंटेन पेन भी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी सुंदर है, इसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं और इसका भी यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो और आज का रिव्यू। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मैं फिर आपके लिए लेकर आऊँगा एक नया फाउंटेन पेन। तब तक के लिए जय हिंद।